नमस्कार, स्वागत है आप सभी का sports fact में। मैं हूं अजय ठाकुर। Team India के full time captain बने हैं Rohit Sharma. अभी हाल ही में t20, ODI और टेस्ट तीनों ही फॉर्मेट के फुल टाइम कप्तान बने Rohit Sharma और बहुत ज्यादा दिन नहीं हुए हैं, उसके बावजूद छह साल बाद t20 rankings में Rohit Sharma ने भारतीय टीम को नंबर एक की पोजीशन पर लाकर खड़ा कर दिया है। Rohit Sharma और Team India के लिए सब कुछ ठीक चल रहा है, कोई सोच भी नहीं सकता है कि कुछ गलत भी हो रहा है, लेकिन इन सब के बावजूद Ashish Nehra, नेहरा जी नाराज है Rohit Sharma पर। वो भारतीय टीम के Head coach Rahul Dravid पर भी नाराज है। Rohit Sharma और rahul dravid पर नाराज आखिर है क्यों नेहरा जी, ये लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। सोशल मीडिया पर भी लोग जो है लगातार इस पर चर्चा कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों को एक्चुअल रीजन भी शायद नहीं पता है, तो हमने सोचा आप लोगों को बता दें कि आखिर Gujarat Titans के कोच Ashish Nehra, पूर्व भारतीय दिग्गज तेज गेंदबाज Ashish Nehra आखिर मौजूदा Team India के हेड कोच और कप्तान rahul dravid और Rohit Sharma इन, इनकी जोड़ी पर नाराज आखिर है क्यों? तो चलिए आपको पूरा मामला बताते हैं। दरअसल Rishabh Pant की वजह से Rohit Sharma और rahul dravid पर नाराज है Ashish Nehra. Ashish Nehra इस बात से खफा है कि Rohit Sharma और rahul dravid की जो जोड़ी है वो rishabh Pant की बैटिंग ऑर्डर में बहुत ज्यादा छेड़छाड़ कर रहे हैं, बहुत ज्यादा बदलाव कर रहे हैं और उनको जो नंबर चार पर लगातार खिलाया जा रहा है उससे काफी नाराज है नेहरा जी। नेहरा जी का मानना है कि Rishabh Pant को जितने कम गेंदें मिलेंगी, जितना कम वो क्रीज पर मौजूद रहेंगे, उतना ज्यादा वो स्वाभाविक खेल खेल पाएंगे, उतना ज्यादा वो आक्रामक खेल खेल पाएंगे जिसके लिए उनको जाना जाता है, जिसके लिए उन्होंने पहचान बनाई है। नेहरा जी ने कहा, Ashish Nehra ने कहा कि भारत और वेस्टइंडीज के खिलाफ जो दूसरा t20 मैच था उसमें वो लोअर डाउन the order बल्लेबाजी करने आए और और 28 गेंदों पर शानदार अर्धशतक जड़ा। ये दर्शाता है कि Rishabh Pant को जितने कम गेंदें मिलेंगी उतना वो अपना स्वाभाविक जो गेम है वो खेल पाएंगे। Ashish Nehra के मुताबिक अभी Rishabh Pant को गेम चलाना नहीं आता है, अभी वो सीख रहे हैं, आने वाले वक्त में वो सीखेंगे, जब वो सीखेंगे तब बदलाव किए जा सकते हैं उनके बैटिंग ऑर्डर में। लेकिन इस वक्त अभी मौजूदा जो हालात है उसके मुताबिक Ashish Nehra के मुताबिक Rishabh Pant को थोड़ा नीचे ही खिलाया जाना चाहिए। आपको बता दें कि वेस्टइंडीज के खिलाफ जो ओडीआई सीरीज थी उसमें एक मैच यानी दूसरे ओडीआई मैच में Rohit Sharma ने उन्हें अपने साथ यानी Rishabh Pant को अपने साथ ओपनिंग तक करवाई थी और लगातार नंबर चार पर उन्हें बल्लेबाजी करने के लिए भेजा और इसी बात से इसी बात पर Ashish Nehra Rohit Sharma और rahul dravid से नाराज है। Ashish Nehra की नाराजगी क्या आप लोग को समझ में आ रही है? क्या आप लोग को भी लगता है कि जो Ashish Nehra कह रहे हैं rishabh Pant के बारे में वो बिल्कुल सही बात है? और क्या रोहित और rahul dravid की जोड़ी पर नाराज होना Ashish Nehra का जायज है? आप अपनी राय हमें कमेंट के जरिए जरूर बताएं और ऐसे ही अपडेटेड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें sports fact.